पुछले आठ साल से भारत के प्रधानमंत्री हैं और योग को दुनिया भर में पहुंचाने वाले भी तो यहीं हैं योग को अंतराष्ट्री पहचान पीम मोदी ने ही तो दिलाई और योग पीम मोदी के भी जीवन का एक महत्रपून हिस्सा है 14 साल तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे आठ साल से देश के प्रधानमंत्री का पत संभाले हुए हैं बिना थके बिना रुके देश को बुलंदियों पर पहुचाने में दिन रात जुटे हुए हैं किस के सहारे योग के सहारे पियम मोदी ने अपनी दिन्चरिया में योग को कुछ ऐसे शामिल किया हुआ है कि योग उनके जीवन का तूट हिस्सा है और दिल्ली के मुख्यमंत्री आरोप लगा रहे हैं नरेंद्रु मोदी सरकार पर योगा क्लासेस बंद करवाने का मतलब जिस शक्स ने भारत वर्ष की धरोहर योग को दुनिया में स्थान दिलबाया कि इजरिवाल के मताबिक वही पियम मोदी और उनकी सरकार मिलकर दिल्ली में योगा क्लासेस खत्म करने का दबाव बना रहे है अरे खिजरिवाल साहब बीजेपी को और मोदी को कोस कोस कर आप और कितने नंबर बटो रहेंगे आपके हिसाब से योग को अंतराश्ट्री बनाने बाले पियम होदी इसे दिल्ली में नहीं चलने देंगे एक बार बोलने से पहले थोड़ा तो आपको सोची लेना चाहिए और साथ ही ये जो आप बात बात पर भीक मांगने की बात करते हैं ये भी बंद करतीजिए आप भारत की राजधानी दिल्ली के मुख्यमंतरी हैं आपके मुँसे ये बाते शोभा नहीं देती जबकि आप खुद कबूल कर रहे हैं कि आपके पास देश भर से डोनेशन के लिए कॉल जा रहे हैं तो डोनेशन लीजे और क्लासिस चलाए जिन योगा क्लासिस को बंद करने का आरोप आप बीजेपी पर मढ रहे हैं भाई डोनेशन से जो पैसा आने वाला है उसी से करवाईए क्यूं हर बात पर भीक मांगने की नौबत आ जाती है केजरिवाल सहाब। अर्वेंद केजरिवाल उनके पाटी नहीं दिल्ली में कोविट से खराब हुए हालात को देखते हुए योगशाला कारिक्रम शुरू किया था लेकिन आम आदमी पाटी का आरोप है कि अब एक नवंबर से बीजेपी ने अफसरों को डरा धमका कर इस योजना को बंद कराने क आदेश दे दिया है आम आदमी पाटी का तो ये भी कहना है कि उन्होंने इस मामले को LG के सामने भी उठाया था लेकिन उपराज जिपाल ने इसे लेकर कोई आदेश चारी नहीं किया दिल्ली की योगशाला का ट्वीट रीट्वीट करते हुए दिल्ली की योग मुख्यमं को में योग की 590 क्लास बंद हो जाएंगी वहीं सुमवार को मनीश सौधिया ने लिखा था दिल्ली की योगशाला को जारी रखने का मेरा प्रस्ताह मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल जी के मंजूरी के बाद LG साहब को भेजा गया था जिस पर अभी तक उन्होंने काम को जारी रखे यह योगा क्लास जारी रहेंगी मेरी सभी टीचर से अपील है कि आप योगा क्लास में कल से जाईए आप योगा क्लास लीजिए मुझे अगर घर घर जाके भीख भी मांगनी पड़ेगी कटोरा लेके मैं खुद जाके भीख मांगूँगा लोगों से और आपकी पेमेंट करूँगा जो भी आपके चार्जेस हैं वो मैं चार्जेस दूँगा और योगा क्लास होंगी योगा क्लास को रोका नहीं हम यह योगा क्लास बंद नहीं होने देंगे मुझे घर-घर जाकर भीग भी मांगनी पड़ेगी मैं मांगूँगा लेकिन योगा क्लास बंद नहीं होंगी केजरिवाल यही नहीं रुके उन्होंने बीजेपी आगे भविश्य में क्या करने वाली है उसका भी आखलन कर लिया दिली के मुख्यमंत्री अरवन केजरिवाल ने लिखा इन्होंने योगा क्लास बंद आपके सामने खड़ा रहेगा तो कुछ इस तरह गुजरात के चुनाप के लिए बनाया जा रहा है पूरा महौल कुछ इस तरह से नंबर बनाने में जुटे हैं केजरिवाल दावा तो यहां तक भी कर चुके हैं कि पंजाब में भी और फिर जीत के बाद गुजरात में भी योगा क्लासे शुरू की जाएंगी वैसे आप केजरिवाल के सडक पर घर घर जाकर भीक मांगने वाले आटिट्यूट को लेकर क्या कहना चाहेंगे सोशल मेडिया पर तो अपने इस बयान के लिए खूप ट्रोल हो ही गए है अरवन केजरिवाल लेकिन आप इस आम आदमी के लिए क्या कहना चाहेंगे कमेंट कर हमें जरूर बताएं